आज झमाझम बारिश हुई है। तो आशीष ने फ़ोन करके पता है क्या बोला, आज ऑफिस से आके ना pakode खिला देना। तो मैंने आलू उबाल के रख लिए थे। तो बस आशीष के ऑफिस से आने का टाइम हो रहा है, तो मैं आ गई थी वापस से किचन में आलू को छीलने के लिए। काफ़ी गर्म था तो मैंने फॉर्क में आलू घुसाया और फिर उसे मैं पील कर रही थी, काफ़ी गर्म था ना। तो बस यहाँ पर एक प्लेट में मैंने ये तीन आलू ले लिए हैं और तीनों को अब हम क्रश कर लेंगे। बेसिकली ना हमें बिल्कुल महीन आलू चाहिए। तो बस यहाँ पर मैंने अभी तो तोड़ लिया है आलू को, अब इसमें हम थोड़े से मसाले डाल लेते हैं। तो सबसे पहले बारीक कट की हुई हरी धनिया पत्ती, नमक स्वाद अनुसार, तीखी लाल मिर्च अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डालिएगा, गरम मसाला थोड़ा सा डालेंगे, भुना जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर भी डालेंगे और हाँ, इसमें हम डालेंगे मैगी मसाला ए मैजिक, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। हाँ। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मैश कर लेना है। आलू के इसमें हमें लम्स बिल्कुल भी नहीं चाहिए, तो जितनी मेहनत लगे उतनी मेहनत लगा लीजिए। और यहाँ पर ये हमारा आलू का जो मिक्सचर है वो बिल्कुल तैयार है। मैगी मसाला मैजिक के कारण बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब यहाँ पर मैंने ले ली है ब्रेड। आप जो भी ब्रेड यूज़ करते हैं वो ले लीजिए, जो भी ब्रेड आपके घर में आती है वो ले लीजिएगा। और देखिए दबा हुआ था ना पैकेट, तो ब्रेड भी दब गई है, बिल्कुल फ्रेश ब्रेड थी, तो मैं उसे ना एक्सपेंड कर रही थी थोड़ा हिला डुला के। अब यहाँ पर मैंने ना एक चटनी बनाई थी आज ब्रेकफास्ट में, वो रखी हुई थी। ये है धनिया टमाटर और पीच की चटनी, तो वही मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। अगर आपके पास वो सैंडविच वाली हरी चटनी है तो वो भी आप लगा सकते हैं। अगर आपको ये सारी चटनी नहीं लगानी है तो आप सॉस भी लगा सकते हैं, या फिर इनफैक्ट इसमें आप शेज़वान चटनी भी लगा सकते हैं। बस चटनी लगाने के बाद में जो हमने आलू का मिक्सचर बनाया है ना, वो हम अच्छी तरीके से ऊपर लगा देंगे। ऊबर खाबड़ नहीं होना चाहिए वो जो हम आलू लगाएंगे ना रास्ता उसका, प्लेन कोशिश कीजिए रखिएगा। और प्रेस करते हुए फिर इसे हमें स्प्रेड करना है आलू को ब्रेड के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारे ही ब्रेड में लगा दिया है आलू। अब काफ़ी ज़्यादा बड़ा साइज़ है ना pakode के हिसाब से, तो इन्हें ना मैं चार भाग में कट कर रही हूँ। तो स्क्वायर में हम ये कट कर रहे हैं, स्क्वायर pakode बनेंगे आज। आप चाहें तो ट्रायंगल भी इसके कट कर सकते हैं, नो वरीज़। मैंने सोचा चलो आज डिफरेंट बनाते हैं, स्क्वायर बनाते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये जो हमारे pakode हैं इनको कट कर लिया है। और इस तरीके से ना आप कट करके रख सकते हैं, फिर जब बनाना हो तब बना सकते हैं। तो बस ये मैंने यहाँ पर इतना कर दिया है। अब बारी है स्लरी बनाने की। तो कॉर्नफ्लावर मैंने लिया दो चम्मच, फिर देखा बाकी ख़त्म हो गया। फिर मैंने इसमें डाला तीन चम्मच चावल का आटा और तीन चम्मच मैंने मैदा ले लिया इसमें। और स्वाद के लिए आप इसमें नमक डाल सकते हैं, काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं या फिर इटालियन सीजनिंग डाल सकते हैं। मैंने ये सारी ही चीज़ें छोड़ दी और मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच शेज़वान चटनी डाल दिया और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया पानी डालने के बाद में।
अब यहाँ पर जो हम ये स्लरी बना रहे हैं ना, उसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए। गाढ़ी होगी तो पकौड़े के ऊपर ज़्यादा मोटी लेयर जाएगी स्लरी की, फिर खाने में ज़्यादा अच्छे नहीं लगेंगे। बस हमें कोटिंग चाहिए पकौड़े के ऊपर, इसलिए थोड़ा पतला ही रखेंगे। स्लरी बन गई है, अब हमें चाहिए ब्रेड क्रम्स। अब ब्रेड में जो सबसे ऊपर वाली ब्रेड होती है और सबसे नीचे वाली ब्रेड होती है ब्रेड के पैकेट में, वो मोटी होती है ना, वो ऐसा कोई जनरली खाना पसंद नहीं करता। तो बस मैंने वही दो ब्रेड ले ली है और इसे हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमारे फ्रेशली प्रिपेयर्ड ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार हो गए हैं। इतना आसान है ब्रेड क्रम्स बनाना। कई लोग तो ब्रेड को रोस्ट कर लेते हैं और उसके बाद ब्रेड को पीसते हैं तो वो जो ब्रेड क्रम्स बनते हैं और क्रंची बनते हैं। यहाँ पर ये जो ब्रेड क्रम्स हैं वो सॉफ्ट हैं। तो चलिए तैयारी हमारी हो गई है। अब क्या करना है, एक पकोड़े को ले लीजिए, सबसे पहले उसे स्लरी से कोट कीजिएगा और फिर जो ब्रेड क्रम्स हमने बनाए हैं ना, फिर उससे हम इसे कोट करेंगे। कोशिश कीजिएगा एक हाथ गीला रखिएगा, दूसरा हाथ सूखा रखिएगा, ऐसे ना आपको बार-बार हाथ धुलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक हाथ से आप पकोड़े को स्लरी में डिप कीजिएगा, फिर स्लरी से आप उसे ब्रेड क्रम्स में डालिएगा, फिर दूसरे हाथ से आप ब्रेड क्रम्स को पकोड़े के ऊपर कोट करके जो एक्सेस ब्रेड क्रम है उसे झाड़ के साइड में रख सकते हैं। देखिए यहाँ जो हमने ये ब्रेड पकोड़े तैयार किए हैं ना अलग तरीके के, इस स्टेज तक आप तैयार करके रख सकते हैं। इनफैक्ट अगर आपके घर गेस्ट भी आ रहे हैं तो इस स्टेज तक आप तैयार करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, इन्हें आप फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। अगर सुबह बना के भी आप शाम को इन्हें यूज़ कर सकते हैं। बस अब मैंने रख दिया था, फिर मैं वेट कर रही थी कि आशीष जब आएंगे फिर बनाऊंगी, तो आशीष आ गए थे। वापस से आ गई हूँ मैं किचन में। फिर मैंने कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने ले लिया है तेल। मैंने यहाँ पर सनफ्लावर ऑयल यूज़ किया है। और तेल जब गर्म हो जाएगा फिर इसमें हम पकौड़े सेकेंगे। और तब तक यहाँ पर मैं टिश्यू पेपर भी मैंने सोचा निकाल लेती हूँ ताकि प्लेट में मैं बिछा दूँगी। थोड़ा सा मैंने ना आलू का मिक्सचर डाल के देखा तो मुझे लगा हाँ तेल हो गया है। अब इसमें हम हमारे सारे ही पकौड़े सेक लेंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखते हुए फिर सेकेंगे, ज़्यादा लो भी नहीं रखेंगे गैस की फ्लेम को, अदरवाइज़ ना पकौड़े ज़्यादा तेल पी लेते हैं। कोशिश कीजिएगा मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे आपको सेकना है, क्योंकि इसमें पकने के लिए एज एन कुछ ज़्यादा नहीं है, ब्रेड को ज़रूरत नहीं है, आलू आपके ऑलरेडी पके हुए हैं, ब्रेड क्रम्स जो हैं उन्हें भी कूट ज़्यादा उसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ जो स्लरी है वो कच्ची है तो इतने में वो अच्छी तरीके से सिक जाती है। तो कोशिश कीजिएगा मीडियम टू हाई फ्लेम पे आप अपने पकौड़े सेकें ताकि जो पकौड़े हैं वो कम तेल पिएं। और बस इन्हें घुमाते फिराते मैंने सेक लिया है ताकि चारों तरफ से हमारे जो पकौड़े हैं उनमें कलर इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। और फिर इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। यहाँ पर प्लेट में मैंने ना टिश्यू पेपर इसलिए बिछाया था ताकि जितना भी एक्सेस ऑयल होगा वो टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा। और यहाँ पर ये हमारे सारे ही पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं। खैर अभी दो तीन ब्रेड और बची हैं, उसके मैं सेक लूँगी फिर दूंगी पड़ोसियों को। और यहाँ पर ये देखिए पकौड़े कैसे लग रहे हैं? जो मैंने चटनी बनाई थी आज ब्रेकफास्ट में, उसी चटनी के साथ सर्व किया है। साथ में आप इसे केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर अपनी पसंदीदा कोई और सच चटनी के साथ भी, लाइक स्वीट एंड सार चटनी के साथ भी अच्छा लगेगा। और अंदर से देखिए मस्त है। ब्रेड पकौड़े तो सब खाते हैं, इस तरीके से भी आप बनाकर ट्राई कर सकते हैं। कुछ अलग तरीका है, दिखने में भी यूनिक लगता है और टेस्ट तो अच्छा है ही। चलिए इससे पहले कि ये ठंडे हो जाएं, हम इंजॉय कर लेते हैं फैमिली के साथ में। तो बस हमने ये खाया, सबको बहुत अच्छा लगा, रियांश को भी अच्छा लगा क्योंकि ज़्यादा तीखा नहीं था। I hope आपको भी रेसिपी अच्छी लगी होगी। एंजॉय।